प्रोसेस था जिसको हम पहले ये प्लेंज लगा के नटबोल्टों से टाएट करते थे दूसरी तरत भी नटबोल्टों से टाएट करते हैं उसकी बद में हम इसके यह अर की फिटिंग लग ते हुश की बाद हम इसे जहें और यह देने के बाद में इसको यहाँ थे मारे रह후 स६्झ के टिया हुआए यह नीचे मेस jego लगा हुआ है इसके नीचे गयस की डाली होई है और ये में लगा रखा हुआ है यहां से यह देते हैं है इसे लगा के यह पर आव पदलों गया पाच केजी है कि अब इसको भी बेहरा प्रेसर पांच केज़ी रहता है तो यह कहीं भी लिकिज नहीं अब अगर यह लीकिज होता है तो यह प्रेशर अपने आप ही डाउन आ जाएगा वांच मिटे दस सेकंड दस मिटें और इसको दबाने के लिए हम इसका प्रियोग करते हैं इसमें हमें यहां तक दबाना होता है अजय क्यों आपका करीब 30 कजी 5 जी और पांच के जी आप इने तो इस प्रोसित एंडने में अफने बहुत से वीड़ा फांगे आते अधे मैक्संम पंधरे मिनेट लगते हैं पहले हमें कितना टाइम लगता था इसमें पर आले पहले इसमें एक से सभाव अटा लग जाता था और दूसरा यह है कि इस प्रोसिज को कोई भी इंजिनर में बड़े आराम से कर सकता है पहले उस पर नट वोट टायट करने के लिए सारे इंजिनर में बचते रहते थे इसर में नहीं करूँगा में आप इस कोई भी कर सकता है और क्या पाइदे हुए में इसको दूसरा यह नेट वोल्ट से जो हमारे यहां इसके पड़ते थे वह भी खतम हो गए है और सबसे अच्छा यह है कि इसमें को बहुत ज़दा बचत हुआ है कि जो हम सवाव एंटे में करते थे वह हम 15 मिंट में कर रहे हैं दूसरा इसको अ लुद इसमें कोई खराब होने के भी चांसे नहीं है कि इससे क्या टेस्स की क्वालिटी भी प्रूव ही जी और यह यहां से काट के फिर अपर करता था तो मैंने यह सोचा यह यह यहां पर फिक्स करके जितना हो जो भी कलर लेना है इसको काट के अपना काम कर से तो और इसको यह डब्बे भी कोई ज़रूद नहीं है है जब यह रखी भी बच गिया और में ना टाइम भी बच रहे है कि इसमें एक टूल थे जिसमें ट्रेडली था और बहुत सारे से थे जिसमें एक के उपर एक करका रहता था नंबर भी था प्लेट बन गा था मानने बहुत दिक्कत ह Tai डोंड नेंबी जिसमें मुझे और इसको ड्रैवर बनियर और इंची टेप सबका लगा दिया गया जिसे ढूंडने से वासान ही हो जा हारा सबका मुझे मिल जाता है दूर से देखने मिल जाता है कोई भी आगे यहां डूड सकता है क्या आपके सारे टूल आ गए हैं इसके अंदर हाँ भी सारे आ गडे हैं क क्या और बागी भी डिखा सकते हूं में आप इसमें कुछ ऐसा है इसमें कुछ करने वाला हूं और थोड़ा सुदार यह कुपर वाला है इसको मैंने लेवल गेज और राइट इंग अलग डियू रख दिया है और इसमें यह नडवोल्ट हैं सारे सबके नाम लिख दिया गया है इसमें जोनने से मुझे बहुत आसानी हो रही है मिल जाता है इसमें कुछ पिच्चर का समान है वह भी अच्छे डंक से रखे हैं कोई दिक्कत नहीं है इसमें इन टूल है जो इसको करना पड़ता है इसमें पैकिंग के लिए यह एसमें काम में लगाते हूं और यह मेरा इसको मैंने दिया था आपको लोगों को इसमें कुछ सुधार में करने वाला हूं कि यह हमारा डिलमेंसिंग के फिक्चर थे फ्लेंचों के जो ऐसे प्रेमर ओकर के सिर्फ रहते थे पहले तो इन मेंने कोई कुछी करता है किस आइड नहीं है तो कोई नया रहती है तो किस सब्सक्राइब को में पता चल गया और इसमेंड वह वह घ्लावा दिया जिसे हमारा कोई भी कोई भी निया दूसरा दाना कोई नया वेक्ति आता है जिसको नहीं पता वो पढ़के देखके आसानी से डूड सकता है तो पहले से हमारा काफी टाइम बचा है और और इसके पेंट करवा दिया तो इनकी लाइफ और सुन्दरता भी बढ़ देखाना चाहता कि एक यह पाउडर कोटिंग पीस है और एक हमारे यह यह पेंट बोडि पीस है अचली क्या है कि पहले जो हम लोग पाउडर कोटिंग के लिए बेशते थे ना वेंडर के पास तो उससे अपने को जो है भीजने के लिए मिनमाम क्वांटिटी और फोल ओप यह दो चीजों क के लिए बड़ा ही स्टगर करना पड़ता था तो हमने कुछ पर्मिशन लेगे अपने सियो साब से और हमने पेंट का प्रोविजन करा और पेंट वाली बोडियों से अपने को यह बैनिफिट आया कि जो हमारा टाइम ओफ डिलीवरी है वह बहुत बचा प्लस हम एंशोर हो